Subscribe now and click on the bell icon for more updates. Backup backup restore कैसे करें? दोस्तों पिछले वीडियो में हमने जाना कि UpdraftPlus Backup Plugin का Setup कैसे करते हैं और UpdraftPlus Backup Plugin में backup कैसे बनाते हैं। दोस्तों backup बनाने के बाद नेक्स्ट स्टेप जो है कि backup को restore करना। कई बार हमारी वेबसाइट में ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है जिन्हें बहुत कोशिश करने के बाद भी हम उस प्रॉब्लम को दूर नहीं कर पाते हैं, परंतु ऐसे में यदि हमारी वेबसाइट का पुराना backup होता है तो हम backup को restore कर सकते हैं और जो भी प्रॉब्लम आई है उसे फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि UpdraftPlus Backup को restore कैसे करते हैं। Backup को restore करने के लिए सबसे पहले आप अपने माउस कर्सर को लेफ्ट साइड में सेटिंग्स के ऊपर लेके जाएं। सेटिंग्स पे आने के बाद अब आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, तो आप यहाँ पे सबसे पहले UpdraftPlus Backup पर क्लिक करें। UpdraftPlus Backup And Restore में आने के बाद अब आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है। अब आपको यहाँ पे दिखाई देगा एग्जिस्टिंग बैकअप्स। ओके, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा backup date, backup data, click to download. यदि आप इनको डाउनलोड करना चाहें तो आप अपने लोकल कंप्यूटर पर इन पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और फिर एक ऑप्शन होगा एक्शन, उसी के नीचे आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे restore, delete and view log. Restore पर क्लिक करके आप कोई भी backup को restore कर सकते हैं। डिलीट पर क्लिक करने के बाद वह backup डिलीट हो जाएगा। ओके, तो अब हम यहाँ पे ट्वेंटी सेवन नवंबर को लिया गया backup को restore करने वाले हैं, तो हम उसके आगे restore पर क्लिक करेंगे। UpdraftPlus रिस्टोरेशन। ओके, तो अब यहाँ पे हमें यह चूज़ करना है कि हमें किस किस चीज़ों को restore करना है। तो यदि आप आ, सिर्फ थीम या अपलोड या अदर्स या डेटाबेस को ही restore करना चाहें तो आप उसे सिलेक्ट कर लेना है। यदि आप पूरी की पूरी वेबसाइट को restore करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे सभी को सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं सभी को। ओके, इतना करने के बाद अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। डाउनलोडिंग backup फाइल्स। ओके दोस्तों, हमारा जो backup है वह गूगल ड्राइव में स्टोर्ड है, तो वह लोकल सर्वर में डाउनलोड होगा, तो डाउनलोड होने का हमें थोड़ा सा वेट करना है।
Backup file download हो जाने के बाद अब आपको यहाँ पे restore पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक करते हैं restore पर। अब यहाँ पर रीस्टोरेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है, तो इसे कंप्लीट होने का थोड़ा सा हमें वेट करना होगा। तो चलिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो अब आप स्क्रीन पर देख सकते हैं restore सक्सेसफुल। इसका मतलब है जो हमारी वेबसाइट का पुराना backup है वह सक्सेसफुली restore हो चुका है। तो अब हमें यहाँ पे क्लिक करना है return to UpdraftPlus configuration. Okay, तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। UpdraftPlus backup and restore में वापस आने के बाद अब आपको यहाँ पे एक मैसेज दिखाई देगा या फिर एक नोटिफिकेशन दिखाई देगा, your backup has been restored, delete old directories. Okay, तो आपको यहाँ पे अब डिलीट ओल्ड डायरेक्टरीज पर क्लिक कर देना है। UpdraftPlus remove old directory. Okay, तो अब यहाँ पे देख सकते हैं जो ओल्ड डायरेक्टरीज है वह सक्सेसफुली डिलीट हो चुकी है। तो अब आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है return to UpdraftPlus configuration. Okay दोस्तों, अब हमने सक्सेसफुली अपनी वेबसाइट के backup को restore कर लिए हैं। इसी तरह से आप भी UpdraftPlus के द्वारा बनाए गए backup को restore कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।